चलो ठीक, उम्मीद करता हूँ कल वाला आप याद करके आयोगे। ठीक है, आगे की कहानी देखते हैं। कल जब क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में गांधी जी के बारे में बताया, एक बार क्विक रिवीजन। 1869 में पैदा हुए, तेरह वर्ष की उम्र में शादी हो गया। 1889 से 91 में पढ़ाई करने गए, कहाँ? इंग्लैंड। वापस आए, अपना कौन सा धंधा चालू किया? वकालत का। ठीक है, नहीं चला फिर भी उसको बुलाए। कौन बुलाए? दादा अब्दुल्ला। ठीक है, कहाँ बुलाए? साउथ अफ्रीका। वहाँ गए, धूम मचाए। ठीक है, और 1894 में नटाल इंडिया कांग्रेस की स्थापना की। पीटरमारिट्ज़बर्ग में उसको मारपीट के भगा दिए। ठीक है, 1903 में इंडियन ओपिनियन नामक अखबार का प्रकाशन किया। 1904 में क्या हुआ? फिनिक्स फॉर्म, डरबन में फिनिक्स फॉर्म की स्थापना की। 1909 में लियो टॉल्स्टॉय। 1906 में क्या किए? Registration act, Asian registration act के खिलाफ लड़ाई लड़ी। ठीक है, 1913 में पॉल टैक्स और विवाह वाला मुद्दा उठा। 1915 में क्या आ गए? भारत आ गए। और वहीं से कहानी आज थोड़ी आगे बढ़ाते हैं, उसके बाद भी मैं आपको बताया हुआ हूँ, बट ठीक है, आज अब विस्तार से देखेंगे। 1915 में जब गांधी जी भारत आए, उसके बाद बैक टू बैक तीन हैट्रिक छक्का मारे। बोले सर कैसे क्रिकेटर थे क्या? बोले हाँ। 1917 में चंपारण सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह। 1918 अहमदाबाद का मिल मजदूर आंदोलन, आंदोलन। और उसके बाद 1918 का खेड़ा सत्याग्रह। ये तीन हैट्रिक छक्का और फेमस बना दिया किसको? गांधी जी को। तो एक एक टॉपिक को आज डिटेल में देखेंगे। ठीक, तो पहला टॉपिक हमारा रहेगा चंपारण सत्याग्रह। अब देखो, अंग्रेज जब भारत में आए थे तो सरकार बन के नहीं आए थे। कैसे आए थे? एक व्यापारी। तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो एक कंपनी थी जो क्या करने आई थी? कंपनी क्या करती है? व्यापार करती है, लाभ कमाती है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करने आई थी? व्यापार। उसी क्रम में ये इंडिगो प्लांटेशन भी करती थी। इंडिगो प्लांटेशन मतलब नील की खेती की जाती थी। कहाँ कहाँ की जाती थी ये नील की खेती?
ये याद नहीं रखना है बट ठीक है, मैं आपको कहानी के रूप में समझा रहा हूँ। इसमें एक ही चीज़ याद रखना है, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ? 1917। तीन कटिया प्रथा क्या था? तीन बटे बीस भाग में नील की खेती करनी थी, बस उतना याद रखना है, बाकी सब कहानी है। नील की खेती करते थे कहाँ कहाँ, तो अवध हो गया, मतलब आज का ये यूपी है, और कहाँ बरार में, आज का ये ईस्टर्न महाराष्ट्र है, और बंगाल में। यहाँ इन लोग खेती करते थे, बढ़िया पैसा छाप रहे थे। कौन? अंग्रेज, किसान नहीं। <laughs> ठीक, किसान सिर्फ मजदूरी करता है बेचारा, ज़्यादा कमा नहीं पाता। तो इंडिगो प्लांटेशन, अब इसको बेचते थे कहाँ पे? चाइना और यूरोप में। चाइना में और यूरोप में इसका काफ़ी डिमांड था, ठीक है। कलर रंगने का काम आता था, ठीक है, डाई, जैसे बाल पक जाता है तो करते हो नहीं, ठीक है, बस वैसे ही ये भी कपड़े वगैरह रंगने के काम आते थे, ठीक। अब 1915 में इसमें ग्रहण लग गया, ठीक है। ये कोरोना जैसे बरपा, बहुत सारे फील्ड के लिए कोरोना घातक सिद्ध हो गया, लेकिन कुछ लोगों के लिए फायदेमंद हो गया, ठीक है। तो 1915 में क्या हुआ, जर्मनी में आर्टिफिशियल डाई का आविष्कार हो गया। जर्मनी में आर्टिफिशियल डाई, ठीक है, आर्टिफिशियल डाई। तो ये जो इतना लंबा चौड़ा खेती करके प्रोड्यूस करते थे, इतना मेहनत करते थे, वही केमिकल के माध्यम से तुरंत एक दिन में क्या बना दे रहे हैं, डाई बना दे रहे हैं। तो अब ये बताओ इसकी रिक्वायरमेंट रहेगी क्या? इतना मेहनत लगेगा, प्रोडक्शन कॉस्ट लगेगा, फिर बाद में उसको बना के बेचेंगे, तो स्वाभाविक सी बात है इसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा होगा, और ये तुरंत बन जा रहा है बिना किसी मेहनत के, तो इसका कॉस्ट कम होगा, तो ये बिकेगा ही नहीं मार्केट में। तो अब यहाँ जहाँ जहाँ खेती होता था, ये तो मेजर एरिया बता दिया, यूपी, अवध, ये सब बंगाल में सब खेती की जाती थी। मुद्दा कहाँ पे उठा? चंपारण में। कहाँ? चंपारण में। चंपारण में अंग्रेज, ये इंग्लैंड, और जो वहाँ के किसान थे, इनके बीच एक एग्रीमेंट था। क्या एग्रीमेंट था? बोले कि हम आपको पैसा दे रहे हैं आपके खर्चा पानी के लिए, और उसके बदले में आप तीन बटे बीस हिस्से में क्या करेंगे, नील की खेती करेंगे। और इसी को हम लोग बोलते तीन कटिया प्रथा। यही जो प्रथा थी वो क्या नाम से जानी जाती थी? तीन कटिया प्रथा। तीन बटे बीस हिस्से में क्या करते थे लोग, खेती करते थे, ठीक है। अब मान के चलो किसी किसान के पास बीस एकड़ खेत है, तो बीस एकड़ खेत में एग्रीमेंट के तहत वो तीन एकड़ में क्या उगाएगा, नील उगाएगा। शुरुआत में तो खेती कर लिए, कोई दिक्कत नहीं हुआ। धीरे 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 किसानों को ये मालूम चला कि जिस हिस्से में नील की खेती की जाती है वो कुछ समय बाद बंजर हो जाता है, मतलब अनुपजाऊ हो जाता है। लेकिन फिर भी बोले अरे कम से कम वो तीन एकड़ के चलते बाकी बीस वाला तो, बाकी सत्रह तो सुरक्षित है, पैसा तो मिल रहा है, भरपूर पैसा लिए। तो जब तक बढ़िया चल रहा था किसान भी कूद कूद के मजे लिए, पैसा ले लिए। लेकिन अब जब 1915 में उनका पूरा धंधा मार खा गया तो अंग्रेज बोले कि पहले से भैया एग्रीमेंट के थे तो एडवांस पैसा दे दिए रहते थे, अब बोले कि वो जो तीन बटे बीस वाला हिस्सा है उसमें अगर तुमको कोई दूसरा खेती करना है ना तो हमको पैसा देना पड़ेगा। और अंग्रेज अपनी दृष्टि से सही थे, अरे वो तो उसके लिए पैसा दिए ना कि वहाँ मेरे हिसाब से खेती हो, अब इंडिगो का नहीं कर रहे हैं, तो बोले जब इंडिगो का नहीं हो रहा तो हम अपना करेंगे। तो अंग्रेज इस बात के लिए लड़ गए कि भैया उसके लिए पैसा दियो या पैसा लौटा दो एग्रीमेंट वाला, जब नहीं कर रहे हो खेती। तो किसान बोले नहीं नहीं वो तो खा पी उड़ा दिए बोले। <laughs> ठीक है, तो किसान अपनी जगह सही हो अपनी जगह सही। इसी बात को लेकर वाद विवाद हुआ। स्थानीय जो किसान नेता थे उन लोग शुरुआत में विरोध किए, बोले हम भी गांधी बनेंगे, शुरुआत में विरोध किए, लेकिन उन लोग को डंडा मार के शांत करा दिए। ठीक है, उसी में डंडा खाने वाले एक व्यक्ति कौन थे? राजकुमार शुक्ल। ठीक है, तो जो राजकुमार शुक्ल थे उनको मालूम था कि ये मेरे अकेले की बस की बात नहीं है, तो यहाँ पे किसी बड़े चेहरे को लेके आना पड़ेगा। उस समय बड़ा चेहरा कौन बन गया था? महात्मा गांधी। ठीक, अब महात्मा गांधी कहाँ? तो महात्मा गांधी बैठे हैं लखनऊ अधिवेशन में। लखनऊ अधिवेशन में महात्मा गांधी बैठे हुए 1916 के लखनऊ अधिवेशन में। वहां राजकुमार शुक्ल, राजकुमार शुक्ल और एमजी लिख रहा हूं महात्मा गांधी, इनकी मुलाकात होती है। ठीक, राजकुमार शुक्ल उनको मनाते हैं कि आप एक बार चंपारण आइए, वहां के किसानों की स्थिति देखिए और वहां के लिए लड़ाई लड़िए। ठीक है, तो ये 1916 की बात है, लखनऊ अधिवेशन, राजकुमार शुक्ल जाकर मिलते किससे? महात्मा गांधी से। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ठीक, अब बोले ओके आता हूं मैं, देखता हूं क्या मैटर है। अब उस समय गांधी जी का चर्चा रहता था पूरे भारत में, और महात्मा गांधी बोले कि ठीक है मैं अगले साल एंट्री मारता हूं। और एंट्री मारे भी, कब एंट्री मारे? 1917 में। 1917 में गांधी जी पूरे दल बल के साथ, मतलब बड़े बड़े नेता के साथ आए। कौन आए? महात्मा गांधी आए, राजेंद्र प्रसाद आए, अनुग्रह नारायण सिंह आए, अनुग्रह नारायण सिन्हा, ठीक है, अनुग्रह नारायण सिंह सिन्हा, इन तीन बड़े नेताओं का नाम मिलता है चंपारण सत्याग्रह में। तो 1917 में इन लोग एंट्री मारे, वहां आके देखिए कि क्या स्थिति है। अब इसका काफ़ी ज़्यादा विरोध हुआ, गांधी जी भी बैठ गए तो और बाकी लोग भी आ गए, पूरे देश भर के किसान इसका सपोर्ट करने लग गए। और गांधी जी ऐसे बहुत सारे छोटे मोटे झगड़े होते थे जिसके बारे में हमको मालूम ही नहीं, छोटे मोटे आंदोलन होते थे जिसके बारे में मालूम नहीं। इतने सारे आंदोलनों में गांधी जी चुनाव करते थे कि कहाँ जाऊंगा तो ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। इंसान ज़्यादातर गरीब ही रहता है, अमीर कुछ वर्ग के लोग रहेंगे, ज़्यादातर गरीब रहेंगे। ठीक है, तो कोई भी अमीरों के लिए नेतागिरी नहीं करता है, किसके लिए करता है? गरीबों के लिए। और गरीब ज़्यादातर कौन? किसान। तो गांधी जी को मालूम था कि एक बार चंपारण में एंट्री मारूंगा तो पूरे किसान की भावनाएं मुझसे जुड़ जाएंगी, और वही हुआ। चंपारण वाला जैसी मैटर बुलाया, बोला ठीक है आता हूँ, गए तो चंपारण के किसानों का उनको फेवर तो मिला ही, उनका वोट बैंक तो मिला ही, पूरे भारत के जो किसान हैं उनकी संवेदना किनके साथ थी? गांधी जी के साथ। ठीक है, कोई ऐसा लीडर तो है जो हमारे लिए लड़ रहा है। ठीक, तो चंपारण वाला चुनाव करने के कारण क्या था समझ आया, गांधी जी यहाँ गए, पूरा लड़ाई लड़े। ठीक, और ये मैटर सुलझ गया, लेकिन सुलझा कैसे उसको ध्यान रखना। तो अंग्रेजों ने एक कमीशन बनाई, ठीक है, इंडिगो कमीशन, नील आयोग।
इंडिगो कमीशन, नील आयोग, जिसमें बहुत सारे मेंबर थे और उसमें एक मेंबर कौन थे? गांधी थे, महात्मा गांधी। एक मेंबर कौन थे? महात्मा गांधी। अब जिसमें महात्मा गांधी है तो वो तो अपना बात मनवा ही रहेंगे। और आगे चल के इस कमीशन की सिफारिश पर एक एक्ट पास किया गया, जिस एक्ट का नाम था चंपारण एग्रेरियन एक्ट। इसका अंग्रेजी में ऐसी नाम याद रखना, चंपारण एग्रेरियन एक्ट। और इस एक्ट के तहत ये मैटर सुलझ गया, बोला ठीक है उगाओ जो उगाना है, मत दो पैसा। तो ये चंपारण वाला मैटर क्या हो गया? सॉल्व हो गया। ठीक है, क्लियर? ठीक। अब इसके बाद एक फेमस घटना हुई, अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन। चंपारण सत्याग्रह कौन सा ईयर का था? 1917। ये कौन सी ईयर का है? 1918। अब यहां देखते हैं अहमदाबाद मिल मजदूर, ये एक टेक्सटाइल मिल थी, टेक्सटाइल, ठीक है, कपड़ा उद्योग था समझ लो, टेक्सटाइल मिल थी। 1917 में इस क्षेत्र में क्या फैल गया? प्लेग फैल गया। अब प्लेग फैला, पहले एकदम ज़्यादा मेडिसिन एडवांस नहीं था, ठीक, कुछ महामारी आता था तो आधी आबादी साफ हो जाती थी, ठीक है। तो उस मिल में काम करने वाले आधे मजदूर क्या हो गए? साफ हो गए। साफ हो गए मतलब स्वर्गलोक सिधार गए, ठीक है, मर, मर गए, थोड़ा बुरा लगता है, ठीक है, आपके कथन के हिसाब से मर गए लोग, ठीक। तो जो बचे उन लोग जाते नहीं थे इस हिसाब से कि हम लोग भी कहीं ना मर जाएं, डर रहता है नहीं, कोनो टाइम में निकलते नहीं थे, छूते नहीं थे एक दूसरे को, ठीक है, दूरी बना के रखते थे। तो यहाँ पे भी डर फैला, मजदूर काम करने जाना छोड़ दिया। अरे बोले पसंद नहीं है, जिंदगी तो रहे, बाद में कमा धमा लेंगे। तो लोग काम करने जाना छोड़ दिए, इनको नुकसान होने लग गया। तो कर्मचारियों को या जो काम करने वाले मजदूर हैं उनको लुभाने के लिए ये जो मिल के मालिक थे, ये मालिक लोगों ने ये घोषणा किया कि हम तुमको क्या देंगे, प्लेग बोनस देंगे, ठीक है, प्लेग बोनस देंगे। कितना परसेंट? 50 से 80%, मतलब जितना 50 से 80% कर्मचारी के वर्ग के हिसाब से, कोई एकदम जिसको ज़्यादा जरूरत है तो उसको ज़्यादा बोनस दे के, ज़्यादा लालच दे के बुलाएगा, कम है तो कम बोनस, कम लालच दे के बुलाए। तो 50 से 80% क्या इन लोग को मिलता था? बोनस मिलता था। उसके चलते बहुत सारे मजदूर लोग काम करना चालू किए। अब एक साल में उस महामारी का प्रभाव थोड़ा सा कम हो गया, प्लेग का प्रभाव थोड़ा कम हो गया, तो नॉर्मल हो गया। तो मालिक भी अपने जगह सही थे, वो बोले कि भैया बोनस बंद, और बंद भी नहीं, अपने तरफ से वो बोले कि 20% एटलीस्ट देंगे, जो 50 से 80% दे रहे हैं ना, अब जब प्लेग बोनस दे रहे हैं, प्लेग ही नहीं रहा तो क्या चीज़ का बोनस है कि नहीं। तो ये जो मिल के मालिक थे, मिल मालिक जो थे वो बोले चूंकि अब प्लेग का प्रभाव कम हो गया है इसलिए अब हम बोनस नहीं देंगे, मतलब एकदम 20% देंगे। बोले 20% फिर भी दे रहे थे, बोले दया दृष्टि दिखा रहे 20% देंगे।
लेकिन अब मजदूरों को तो आदत लग गया था, बोले पचास से अस्सी परसेंट मिल रहा है, ठीक है, अब रोजी जो बढ़ गया है उसको कम करोगे तो कैसे चलेगा। तीन लोग बोले नहीं नहीं हमको तो पचास परसेंट ही चाहिए बोले, ठीक। तो फिर ये मैटर उठा, मुद्दा उठा। अब देखो ये जो यहाँ के मजदूर थे वो डिमांड कर रहे थे पचास परसेंट, मिल मालिक देंगे बोले थे बीस परसेंट। अब फिर मैटर कहाँ चले गया, गांधी जी के पास। अब गांधी जी के पास गया, फिर गांधी जी देखे अब इसका चुनाव क्यों किए होंगे सोचो, किसान एक बड़े वर्ग को तो ले लिए किसान को, अब और कौन बच गया, मजदूर, ठीक है। एक फैक्ट्री के मजदूर के लिए लड़ाई लड़ेंगे तो पूरे इंडिया वाले उनके साथ हो जाएंगे जहाँ पे भी मजदूर काम कर रहे हैं। तो किसान और मजदूर ये तो को, दो लोगों को तो कंसिडर कर ही लिए। और इसी चल के जब आगे चल के उन्नीस सौ बीस में जब आंदोलन चालू किया था ना, असहयोग आंदोलन, इतना भीड़ कभी इकट्ठा नहीं हो रहा होगा, ठीक है, कोई नेता इतना बड़ा भीड़ इकट्ठा नहीं कर पाया, ठीक, गांधी जी कर पाए, क्यों, ये सब कारण थे, ठीक, तो बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे। अब गांधी जी आए तो हमारे भारत में कैसा रहता है, बीच का रास्ता अपनाते हैं, ना इधर का ना उधर का। बोले तुम कितना बोल रहे हो, बीस परसेंट, बोले तुम कितना बोल रहे हो, पचास परसेंट, दोनों का पचास प्लस बीस सत्तर डिवाइड बाई टू पैंतीस परसेंट, बोले बीच का रास्ता। महात्मा गांधी आए, ये बोले भैया पैंतीस परसेंट दो, बोले ना तुम्हारा ना मेरा, ये सिस्टम चलता है, मोलभाव करते नहीं, ना तुम्हारा ना मेरा, ठीक है। तो कितना परसेंट पे पैंतीस, पैंतीस परसेंट थोड़ा स्टडी किए, इन्फ्लेशन देखे, बाकी जगह के मजदूरों का सैलरी देखे, वो सब कंसिडर करके महात्मा गांधी बोले कि पैंतीस परसेंट रखना होगा। अब बोले मिल मालिक की नहीं देंगे, जो करना है कर लो। तो महात्मा गांधी फिर किस में बढ़ गए, भूख हड़ताल में बैठ गए, और सबको बोले कि भैया कोई काम में नहीं जाएगा, कोई मजदूर काम में नहीं जाएगा, पूरा काम ठप पड़ जाना चाहिए, ठीक। तो कोई काम में नहीं जा रहा था, लेकिन सब गरीब मजदूर भैया डेली कमाने और डेली खाने वाले लोग रहते हैं। कई जगह ऐसी चूल्हा जलता है कि आज कमाए और आज खाए, तो कितने दिन तक जमा पूंजी चलेगा। तो कई मजदूर कुछ समय बाद क्या सरेंडर करने लग गए। अब इधर अकेले कौन बच गए अनशन पे, <laughs> महात्मा। इधर पीछे मुड़ के देखे साले सब, सब। तो पहले मिल मालिकों के खिलाफ हड़ताल कर रहे थे, भूख हड़ताल, कौन, महात्मा गांधी। फिर जब देखे कि मैं तुम लोग के चलते अपना, मेरे घर में तो रोटी सब्जी बन रहा बढ़िया पराठा बन रहा, बोले तुम लोग की वजह से साले अनशन में बैठा हूं और तुम ही लोग गायब। तो अब जो अनशन किए वो किसके खिलाफ किए, मजदूर के खिलाफ। बोले कि अब जब तक नहीं उठूंगा जब तक तुम लोग यहाँ नहीं आओगे, ठीक है। फिर उन लोग को भी लगा, थोड़ा दया आया गांधी जी देख के, सही बात रहे, बोले हमारे वजह से <clears throat> भूखे और हम लोग इधर मिठाई उठाई खा रहे, मज़ा नहीं आ रहा। तो फिर <clears throat> वापस सबके सब आए और अल्टीमेटली मिल मालिक को सरेंडर करना पड़ा, क्योंकि गांधी जी इन्वॉल्व हो गए थे और जानते थे एकदम जिद्दी प्रवृत्ति का इंसान है। तो बोले ठीक है ले जाओ पैंतीस परसेंट, मरो बोले, ठीक। तो अल्टीमेटली क्या हो गया, पैंतीस परसेंट में मामला सेटल हो गया, ठीक है। तो अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन उन्नीस सौ अठारह, ये पहला भूख हड़ताल था, फर्स्ट भूख हड़ताल, हंगर स्ट्राइक। और जो चंपारण वाला है ना, ये कभी क्वेश्चन पूछा जाता, कल भी बताया था, ये सी से चंपारण, सी से सिविल डिसोबीडियंस, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये पहला सविनय अवज्ञा आंदोलन था, पहला सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, और ये पहला भूख हड़ताल था। अब कहानी आती है कौन सा सत्याग्रह? खेड़ा सत्याग्रह, ठीक है, खेड़ा सत्याग्रह ये भी कब हुआ? 1918। अब ये पैरेलली चलते हैं ना, अहमदाबाद मिल वाला भी मैटर चल ही रहा था और खेड़ा सत्याग्रह भी चलो गया। अब खेड़ा सत्याग्रह, खेड़ा भी उधर ही अहमदाबाद के आसपास होगा क्षेत्र। 1917 में आपको मालूम प्लेग ऐसी फैला हुआ था। 1918 में एक और मार झेलनी पड़ी वहाँ के लोगों को, किस रूप में? सूखा पड़ गया, ठीक है। आजकल तो इरिगेशन फैसिलिटी बहुत डेवलप हो चुकी है, पहले पानी के भरोसे ही रहना पड़ता था, ठीक। नहीं पानी गिरा, मौसम अनुकूल नहीं रहा तो फिर सूखा पड़ जाता था, ज़्यादा उत्पादन नहीं होता था। अब 1917 में प्लेग फैल गया, 1918 में सूखा आ गया, तो भैया स्वाभाविक सी बात है प्रोडक्शन मतलब जो उत्पादन है वो तो डाउन हो जाएगा। डाउन हुआ भी, लेकिन इसी बीच वहाँ की सरकार ने फैसला किया कि जो टैक्स है वो टैक्स 23% बढ़ा रहे हम लोग। बोले अरे यार जब उत्पादन हो रहा था तब बढ़ाते समझ आता, अभी जब उत्पादन कम हो गया है, यहाँ सूखा की मार झेल रहे हैं, तब तुम लोग 23% बढ़ा दे रहे हो। इसी बात को लेकर वहाँ आंदोलन छिड़ा, ठीक है। वहाँ विरोध किए कि टैक्स तुम 23% पहले वाला नहीं चुका पाए ऊपर से और तुम एक्स्ट्रा मांग रहे हो, बोले पहले का उधारी क्लियर नहीं हुआ है और पैसा मांग रहे हो, ठीक है। इसी बात को लेकर वाद विवाद था कि ये जो बढ़ा हुआ टैक्स है ये सब टैक्स हम लोग नहीं देंगे, ठीक है। तो फिर कुछ किसान नेता जाके कहाँ मिले? किसान नेता, एक पार्टी थी गुजरात सभा, जिसके अध्यक्ष कौन थे अगर पूछा जाए ना तो महात्मा गांधी। तो इस पार्टी के मेंबर से मिले, मतलब कुल मिला के महात्मा गांधी से मिले, और इसके सचिव मतलब सेक्रेटरी थे वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो गांधी जी से मिले। अब कुछ भी दिक्कत आता था किसके पास चल देते थे? गांधी जी। लड़ाई झगड़ा हुआ, गांधी जी, ठीक है। कोई पारिवारिक मामला हुआ, गांधी जी। बीवी मायके भग गई, गांधी जी, ठीक है। तो हर मैटर कौन सुलझा रहा उस टाइम? <laughs> गांधी जी, ठीक है। तो ये गांधी जी बोले कि अभी भैया इधर भूख हड़ताल में बैठा हुआ हूँ मैं, ठीक है, इधर वाला सक्सेसफुल होने दो उसके बाद उधर आऊंगा। तो खुद पहले नहीं गए, किसको भेज दिए? वल्लभ भाई पटेल। बोले तुम चाय नाश्ता करो और निकलो बोले यहाँ से, ठीक है। तो वल्लभ भाई पटेल गए यहाँ खेड़ सकते हैं और देखे मैटर क्या है, उसकी गंभीरता को समझे और बोले कि लगान मत दो। यहाँ एक डायलॉग मारे, लगान मत दो, टैक्स मत दो, ठीक है, लगान मत दो, मतलब जो मांग रहे हैं उसको मत दो।
जो देना चाहिए था वो भी मत दो। तो लगान मत दो, पट्टा मत दो, लगान मत दो करके एक आंदोलन छिड़ा खेड़ा सत्याग्रह में। कौन? वल्लभ भाई पटेल। आगे चल के इसमें महात्मा गांधी भी जुड़ते हैं, और जब महात्मा गांधी जुड़ते हैं ना तब ये तेईस परसेंट वाला मामला सुलझ जाता है। क्यों सुलझ जाता है? क्योंकि महात्मा गांधी ऐसे वकील थे, ठीक है, नियम कानून जानते थे। तो आए और सबसे पहले किसकी किताब उठाए? वहाँ की भू राजस्व संहिता, जो लैंड रेवेन्यू कोड था, जैसे इंडियन पिनल कोड होता है वैसी वहाँ की संहिता को उठाए और पढ़े, तो उसमें एक नियम कानून मिल गया उनको, ठीक है, जो टर्निंग पॉइंट साबित हो गया। वो नियम कानून क्या बोलता है कि अगर किसी वर्ष, अगर किसी वर्ष प्रोडक्शन वन बाई फोर्थ से कम हो जाए, और वो एक ही स्थिति में होगा जब कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए, बाढ़ आ जाए, सूखा आ जाए, तो प्रोडक्शन अगर वन बाई फोर्थ से कम हो तो कोई टैक्स नहीं देना है, किसी प्रकार का टैक्स नहीं देना है। और महात्मा गांधी को ये पॉइंट मिल गया, एक क्लू मिल गया, तो <clears throat> उनके सामने, अंग्रेजी सरकार के सामने रखे कि one by fourth tax, one by fourth production नहीं हुआ है, इसलिए हम कोई टैक्स नहीं देंगे। फिर जब वो वकालत वाला पॉइंट रख दिए, फिर कोई मैटर होता नहीं। कुछ दिन बाद विवाद चला कि वन बाई फोर हुआ है नहीं हुआ है, बट अल्टीमेटली फिर महात्मा गांधी जीत गए, ठीक है। तो ये मैटर भी सुलझ गया, खेड़ा सत्याग्रह। और ये पहला असहयोग आंदोलन था, ठीक है, पहला सहयोग। क्लियर? इतनी सी बात समझ आई, ठीक। तो जब मैं कल गांधी जी के बारे में पूरा डिटेल बता रहा था, 1915 में भारत वापस आए थे, 1916 में लखनऊ अधिवेशन में पार्टिसिपेट किए थे, वहीं राजकुमार शुक्ल मिले। फिर 1917, 16, 17 और 17, 18 और 18 ये तीनों जो डिस्कस किए थे आज पूरा डिटेल में बता दिया, ठीक, क्लियर। फिर हम लोग 1920 का असहयोग आंदोलन देखे थे, हाँ, लेकिन उससे पहले एक और बहुत प्रमुख घटना हुई थी 1919 में, उसके बारे में बात करते हैं, रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट भी कल डिस्कस किए थे, बट थोड़ा सा डिटेल देखते हैं। तो अगला टॉपिक रहेगा रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट। अब देखो, हमको लगता है कि रॉलेट एक्ट आया 1919 में, लेकिन इसकी जो पृष्ठभूमि तैयार हुई थी वो वर्ल्ड वॉर वन से स्टार्ट हो गया था। आपको पहले भी बता चुका हूं कि वर्ल्ड वॉर वन कब से कब तक चला, 1914 से 1918। तो जब वर्ल्ड वॉर वन चला, वर्ल्ड वॉर वन चला तो हथियारों का सप्लाई एकदम आम बात हो गया था। आराम से कहीं से भी एक देश से दूसरे देश हथियार पहुंच जाते थे, लड़ाई झगड़ा के लिए सब आतुर थे, तो हथियार कहीं भी पहुंच जा रहे थे। उसी क्रम में भारत में भी हथियार पहुंच रहे थे और उस समय ऐसे विचारधारा के लोग मौजूद थे कि अंग्रेजों को मारना है, ठीक है, कोई उनसे मांग वगैरह नहीं करेंगे, सीधा मारेंगे बोले। तो हथियार मिल जा रहा था तो और उनके लिए अच्छा हो जा रहा था।
ठीक। तो ये सब कहानी हम लोग को नहीं मिलती जिसमें ब्रिटिश अधिकारी, बहुत सारे ब्रिटिश अधिकारी कर्मचारियों की हत्या होती थी ना, वो सब कहानी हमारे यहाँ नहीं पढ़ते हैं, लेकिन उस क्रम में बहुत हत्याएं हुई, ठीक है, बहुत हत्याएं हुई। किसकी? ब्रिटिश कर्मचारियों की, अधिकारियों की। जो ज़्यादा बात करता था मूड खराब हुआ, तुरंत ले जाए कट्टा, वैसे बिहार यूपी में तो रहता ही है बोले, ठीक है, आज भी है कल भी था, तुरंत हेडशॉट मार देते थे, ठीक है। तो इसी वजह से 1915 में, 1915 में डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट लेकर आए थे। डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट, ये एक्ट था डिफेंस ऑफ इंडिया, मतलब इंडिया को बचाना है बोले। तो डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट के तहत <clears throat> जो हथियारों का सप्लाई था उस पर कंट्रोल करने का प्रयास किया गया, और ये था कि हथियार वगैरह रखना है तो सब लाइसेंस रखना पड़ेगा। ये क्यों आए थे? क्योंकि हथियार कोई भी लेके किसी भी कर्मचारी अधिकारी को मार दे रहा था, अंग्रेजी अधिकारी कर्मचारी को, तो उससे बचाव के लिए डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट लाया गया था, जिसमें हथियार नहीं रखना था, ठीक है, हथियार नहीं रखना था। दूसरी बात और क्या कि किसी का, किसी के ऊपर भी अगर शक है अंग्रेजी सरकार को तो उसको तुरंत उठा के जेल में डाल सकती है अनिश्चितकालीन के लिए। ये सब उस एक्ट में प्रावधान थे। अब ये बताओ, मान के चलो मेरे को लग रहा है कि ये मैडम मेरे मारने वाली है, ठीक है, डेली चाकू लेके आती है विधि और कभी भी मेरे को मार सकती है। तो भैया जब मेरे को मालूम है इसके ऊपर डाउट है तो मैं पहले सतर्क रहूँगा कि नहीं रहूँगा? इंतजार थोड़ी नहीं करूँगा कि जिस दिन मारेगी उसके बाद कुछ एक्शन लूँगा, ठीक। तो वैसे ही अंग्रेज अपनी जगह सही थे, वो बोले कि जिसके ऊपर भी शक होगा उसको पकड़ के जेल में डाल देंगे हम लोग। तो इसके लिए लाया गया था क्या? डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट। अब ये कब तक चलने वाला था? जब तक बोले कि ये वर्ल्ड वॉर जिस दिन समाप्त होगा उसके छह महीने तक ये लागू रहेगा, सब मामला सेटल होने तक। वर्ल्ड वॉर समाप्त हो गया 1918 में। तो अब इसको कंटिन्यू करना है नहीं करना है, इस बात पे 1919 में सिडनी रॉलेट नाम के एक व्यक्ति थे, सिडनी रॉलेट, इसकी अध्यक्षता में एक कमेटी बनी और उस कमेटी की सिफारिश पर यह फैसला किया गया कि ये भैया इसको कंटिन्यू करना है, और उसके तहत एक एक्ट पारित किया गया। उस एक्ट का नाम था दी रिवॉल्यूशनरी, इसको हिंदी में भी ऐसी याद रखना, द रिवॉल्यूशनरी या दी एनार्किकल पहले है बट ठीक है लिख दो वही, anarchical and revolutionary crime act 1919, जिसको हम लोग प्यार से क्या बुलाते हैं, शॉर्ट फॉर्म रॉलेट एक्ट, ठीक है, प्यार से इसका नाम छोटा कर देते हैं तो छोटा करके क्या हो गया इसका नाम रॉलेट एक्ट, ठीक है। तो the the anarchical and revolutionary crime act 1919, जिसको हम लोग और किस नाम से जानते हैं, रॉलेट एक्ट, रॉलेट, रॉलेट एक्ट, ठीक है। अब जब ये एक्ट आया तो इसका भारत में काफ़ी ज़्यादा विरोध हुआ कि बोले भैया ये वर्ल्ड वॉर तो समाप्त हो गया, अब काहे ये सब एक्ट ला रहे हो और इसके चलते किसी की भी धर पकड़ करोगे। तो अंग्रेज ऐसे वर्ल्ड वॉर वाला सिनेरियो दोबारा रिपीट नहीं होने देना चाहती थी, और वर्ल्ड वॉर वन के वजह से जो क्रांतिकारियों को एक अपॉर्चुनिटी मिला था उस अपॉर्चुनिटी को वो भुना ना पाए करके इसको कंटिन्यू कर रहे थे, ठीक है।
तो ये जब एक्ट आया तो काफ़ी लोगों ने विरोध किया और उसमें, उस विरोध के स्वर में गांधी जी भी शामिल थे। तो गांधी जी ने रॉलेट सत्याग्रह किया। इसके जवाब में गांधी जी क्या किए? रॉलेट सत्याग्रह किए। ठीक, तो ये रॉलेट एक्ट भी पढ़ लें आप, है ना। अब ये रॉलेट एक्ट की कहानी जलियांवाला बाग हत्याकांड से जुड़ी हुई है। बोले कैसे? तो revolutionary and anarchical crime act कहता था कि किसी के ऊपर भी अंग्रेजी सरकार को अगर डाउट है उसको, उसको पकड़ में पकड़ के क्या कर देंगे, जेल में डाल देंगे। ये रॉलेट एक्ट वाला टॉपिक हमारा समाप्त हुआ। अगला वाला टॉपिक रहेगा जलियांवाला बाग हत्याकांड। जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है, ये भी 1919 में हुआ, 13 अप्रैल 1919। अब इसकी पृष्ठभूमि कैसे तैयार होती है? 9 अप्रैल की बात थी। 9 अप्रैल को डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू, ये दो बड़े नेता थे पंजाब तरफ, तो वहां इनको 9 अप्रैल को क्या कर लिया जाता है, उसी एक्ट के तहत गिरफ्तार कर लिया जाता है। किसको? सतपाल और किचलू को, ठीक है, गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब इसी गिरफ्तारी का विरोध करते रहते हैं, विरोध करने वाले होते हैं, और उसका डेट चुनते हैं 13 अप्रैल। 13 अप्रैल बैसाखी का दिन था, ज़्यादा ज़्यादा लोग आते हैं। जलियांवाला बाग, जो जलियांवाला बाग है, एक गार्डन टाइप का था, एक प्लेस था, तो वहाँ बोले कि वहाँ इकट्ठा होंगे और वहीं पे सब आंदोलन करेंगे। मतलब ठीक। अब 11 अप्रैल को अंग्रेजों ने मार्शल लॉ लगा दिया। मार्शल लॉ मतलब समझ लो अब, हाँ, जो है सेना सर्वे सर्वा है मार्शल लॉ। और उसमें एक ये नियम भी रहता है कि भाई बहुत लोग एक साथ इकट्ठा नहीं रहेंगे, ज़्यादातर नहीं दिखेंगे। अब 13 अप्रैल को पड़ जाता है क्या, बैसाखी। तो 13 अप्रैल को ये जो बाग है जलियांवाला बाग, यहाँ इसका कुछ स्ट्रक्चर देखोगे ना तो आप ऐसे एक ही एंट्री गेट है और वही एग्जिट गेट भी है, ठीक, वहीं से घुसोगे वहीं से निकलोगे। तो यहाँ बहुत लोग क्या हो गए, इकट्ठा हो गए। तो दो प्रकार के लोग वहाँ इकट्ठा हुए थे, एक जो त्यौहार मनाने के लिए इकट्ठा हुए थे बैसाखी, और एक वो वर्ग थे जो सतपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के खिलाफ विरोध कर रहे थे, बोले उसको छोड़ो करके मांग कर रहे थे। तो लेकिन अंग्रेजों को बहुत भीड़ दिख गया। अब उन लोग का ईगो क्या हो गया, हर्ट हो गया, ठीक है, ईगो हर्ट हो गया। और दो लोग वहां पे शामिल रहते हैं, एक आर डायर रहता है, एक ओ डायर रहता है, ठीक, एक आर डायर और एक ओ डायर। आर डायर वो व्यक्ति रहता है जो वहां गोली चलाने का आदेश देता है, ओ डायर वहां का लेफ्टिनेंट गवर्नर रहता है, <coughs> ठीक है, लेफ्टिनेंट रहता है। तो जनरल डायर ने बाकी जो भी पुलिस थी और सेना थी उनको ये आदेश दे दिया कि जितने भी लोग हैं ताबड़तोड़ गोली चला दो, मजा चखाओ इन लोगों को, ठीक। तो यहाँ पे जितने भी लोग इकट्ठा थे, अब ये सब सब पुलिस वाले इधर ही घिर घुस गए और यहीं घेर लिए और गोली चला दी। आधिकारिक रूप से हज़ार लोगों की हत्या हुई। हज़ार लोग एक पर्टिकुलर क्षेत्र में आम जनता मारा जाना मतलब बहुत बड़ी बात थी, लेकिन वो सब सरकारी रिपोर्ट था, मरे बहुत सारे लोग थे, बीवी बच्चे छोटे बड़े बूढ़े सब लोग को मार दिए, ठीक है। वहाँ पे एक पास में कुआँ था, लोग जान बचाने के लिए कुएँ में कूदे, तो जो कूदा वो तो जो सबसे पहले कूदा तो और बचना, उसी में सब कूद कूद के कूद कूद के और जो घुसे थे वो भी खत्म हो गए, ठीक। तो बहुत सारे लोगों को इसमें मार दिया गया। तो जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तो ये तेरह अप्रैल को क्या हो जाता है, ये हत्याकांड हो जाता है। और ये हत्याकांड हुआ तो पूरे भारत में काफ़ी ज़्यादा इसको विरोध हुआ, ठीक। तो ऐसे लोगों को जिनको लगता था कि अंग्रेजी सरकार हमारी हितैषी है, कम से कम जो वेस्टर्न कल्चर वेस्टर्न एजुकेशन आएगा भारत में तो सुधार होगा, उनमें से एक व्यक्ति थे रविन्द्रनाथ टैगोर, उनको उपाधि दी गई थी सर रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक है। तो वो अपना उपाधि लौटा दिए। महात्मा गांधी को एक उपाधि मिली थी जब वो केसरे हिंद 1914 से 1918 जब वर्ल्ड वॉर चल रहा था ना, तो कांग्रेस के बहुत सारे नेता, उनका मानना था कि अभी ये अच्छा मौका है अंग्रेजों को परेशान करने का, क्योंकि ये वर्ल्ड वॉर में बिजी हैं और ऐसे ही परेशान हैं, तो हम लोग इधर इनको और परेशान करते हैं। इन गांधी जी अलग विचारधारा वाले थे, वो बोले कि दुश्मन जब परेशानी में हो तो उसको और परेशान नहीं करना, बोले उसको मौका दो बोले, ठीक है। कई लोग बहुत सारे ऐसी उसूलों की वजह से मर जाते हैं, ठीक है। एक घटना पृथ्वीराज चौहान के साथ हुआ था ऐसी, ठीक। इस मामले में एक अलाउद्दीन खिलजी डायलॉग मारता है, जंग का एक ही उसूल है, क्या? जीत, कैसे भी हो बोले, ठीक है। तो उस समय महात्मा गांधी को उपाधि दिए थे केसरे हिंद, तो महात्मा गांधी ने केसरे हिंद वाला टाइटल हटा दिया। उस वजह से महात्मा गांधी, और जबकि एडमिशन दिला दिए उन्नीस सौ चौदह से अठारह में, बहुत सारे युवाओं को मोटिवेट कर दिया कि तुम किस में शामिल हो जाओ, सेना में, तो उनको भर्ती कराने वाला सार्जेंट बोला गया था। तो काफ़ी विरोध हुआ, कई लोगों ने अपना जो टाइटल मिला था उसको त्याग दिए, कई लोग अच्छे पद पे थे वो त्याग दिए, ठीक। एक शंकर नारायण नारायण करके व्यक्ति हैं, अभी नोट्स में मिल जाएगा उसको, वो वायसराय की कार्यकारी परिषद में शामिल थे, याद है वायसराय और उसकी कार्यकारी परिषद एग्जीक्यूटिव काउंसिल, ठीक, वहाँ से वो त्याग पत्र दे दिए। ऐसे कई लोग अपना अपना तरीका अपनाए इसके विरोध में, ठीक है। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड समझ आया आपको, ठीक, क्लियर। अब इसी समय समझना एक और घटना होती है, ये रॉलेट सत्याग्रह। अब इसी के विरोध में गांधी जी बोलते हैं कि मैं एक आंदोलन चालू करूंगा, तो एक आंदोलन चालू करते हैं, असहयोग आंदोलन, ठीक है, असहयोग आंदोलन चालू होता है। लेकिन उससे पहले हम एक और मूवमेंट पढ़ेंगे, खिलाफत मूवमेंट, ठीक। तो उसकी कहानी भी वर्ल्ड वॉर से जुड़ी हुई है, खिलाफत आंदोलन, आंदोलन, ठीक है, खिलाफत मूवमेंट।
अब इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड समझ लो। 1914 से 1918 ये क्या चलता है इसमें? वर्ल्ड वॉर वन चलता है, ठीक है। दो टीम थी इसमें, एक एलाइड पावर गठबंधन शक्ति वर्सेस मैच चल रहा था सेंट्रल पावर केंद्रीय शक्ति। ये मेन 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 देश बता रहा हूँ, इधर समझ लो ब्रिटेन और इधर जर्मनी थे, और जिसके बारे में कहानी बताने वाला हूँ वो ऑटोमन एम्पायर है, ठीक है। इधर ब्रिटेन था, फ्रांस था, इटली था, जापान था, रशिया था, ठीक। इधर आपका जर्मनी था, ऑस्ट्रिया था, हंगेरिया, हंगरी था, बल्गेरिया था, ऑटोमन एम्पायर था। लेकिन अभी जो हमको कहानी देखना है वो ब्रिटेन और ऑटोमन एम्पायर था। ये ऑटोमन एम्पायर आप मिडिवल हिस्ट्री में पढ़ोगे, ठीक है। <clears throat> तो मिडिवल हिस्ट्री या modern history की शुरुआत में जब हम उसको देखते हैं तो ऑटोमन एम्पायर, ऑटोमन एम्पायर कौन था? तो एक देश है टर्की, क्या नाम? टर्की नहीं, टर्की, ठीक है। तो ये जो सेंट्रल एशिया में वही कुछ वहीं वहीं के लोकल लोग, तुर्की कबीले के लोग अपना साम्राज्य विस्तार किए, धीरे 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 वो पूरे सेंट्रल एशिया में कब्जा कर लिए, समझ लो, ठीक है। बहुत बड़े क्षेत्र पर ये कब्जा कर लिए थे, और वही एम्पायर की किस नाम से जाना जाता है? Ottoman empire. अब जो ऑटोमैन एम्पायर का सुल्तान होता था वो किस नाम से जाना जाता था? खलीफा। नाम तो सुना होगा, लेकिन वो वाला नहीं <laughs> जो उधर सबके चेहरे में हंसी आ रहा वाला नहीं, ठीक है। खलीफा मतलब मुसलमानों के धार्मिक गुरु, ठीक, प्रतिनिधि, जिसको दुनिया के किसी भी मुसलमान हो उनको धार्मिक गुरु मानेगा। केवल जैसे ऐसा नहीं कि इंडिया वाला है तो हम नहीं मानेंगे, ऐसा नहीं, सारे मुसलमान उसको अपना धार्मिक गुरु मानते थे, ठीक है। किधर? तुर्की के खलीफा को। अब ये भी जोश जोश में पार्टिसिपेट कर लिया ऑटोमन एम्पायर, और आगे चल के आपको मालूम है इन लोग हार जाते हैं, ठीक है, हार गए। कौन? इधर वाली टीम हार गई, मतलब ऑटोमैन एम्पायर हार गई। 1918 में वर्ल्ड वॉर वन समाप्त हो गया। एक ट्रीटी किया गया ब्रिटेन और ऑटोमैन एम्पायर के बीच, ट्रीटी ऑफ सेवरस। ट्रीटी मतलब संधि, treaty of Sevres, treaty of Sevres, treaty of Sevres. इस ट्रीटी के तहत ये जो टर्की है, मतलब ऑटोमैन एम्पायर है, उसको केवल टर्की तक सीमित रख दिया गया था, मतलब बहुत सीमित क्षेत्र ही दिया गया था, और बाकी और सेंट्रल एशिया में जो कब्जा किए थे ना उन पर ये अपना अधिकार नहीं जमाएंगे, ऐसा ब्रिटेन बोले थे। अब वो जीते हैं तो इसी के हिसाब से संधि होगी, उन्हीं की बात मानी जाएगी। तो ये समझ लो खलीफा को अपदस्थ कर दिए बाकी क्षेत्र से, अपने स्थानीय क्षेत्र में तो थे वो खलीफा, लेकिन बाकी क्षेत्रों से क्या कर दिए, अपदस्थ कर दिए। अब जैसे ही इसको अपदस्थ किए, दुनिया भर के मुसलमान विरोध करने लग गए किसका, ब्रिटेन का। और ये कहानी मैं पहले भी बताया हूँ, जब लखनऊ अधिवेशन और में समझौता हुआ दोनों का, तो कहानी तो मैं बताई था, ठीक है। तो इन्हीं खलीफा को पुनर्स्थापित करने के लिए एक आंदोलन चलाया गया जिसका नाम था क्या, खिलाफत आंदोलन।
बोले उनका जो अधिकार है वापस दो। और इसको चलाने वाले कौन थे? तो मोहम्मद अली और शौकत अली। अली बंधु बोलते हैं इन लोगों को, मोहम्मद अली और शौकत अली। इनके द्वारा एक कमेटी निर्मित की गई थी जिसका नाम था खिलाफत कमेटी, ठीक है, खिलाफत समिति। क्लियर। तो ये आज की क्लास की कहानी थी, ठीक है। अभी नोट्स में उसको रिवाइज कर लेंगे, देख लेंगे, इसमें किसी कोई समस्या नहीं, ठीक। तो नोट्स में जो लिखा है उसको देख लेते हैं, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट मिलेगा पढ़ लेंगे। रॉलेट एक्ट और जलियांवाला बाग हत्याकांड, उससे पहले चंपारण सब बता दिया, ऊपर में मिल भी गया होगा। 1917 में जज सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में सेडिशन कमेटी की स्थापना की गई थी। सेडिशन कमेटी, सेडिशन मतलब होता है राजद्रोह, ठीक है, सेडिशन मतलब होता है राजद्रोह। 1919 में एक एक्ट पारित हुआ जिसका नाम था the anarchical and revolutionary crime act 1919, और इसी को शॉर्ट फॉर्म में क्या बोले थे, रॉलेट एक्ट। इस कानून को बिना अपील, बिना वकील और बिना दलील के नाम से भी जाना जाता है। क्यों लाया गया था? आतंकवादी गतिविधियों को दबाने के लिए, ठीक है। पूरी कहानी तो इसको बता ही दिया, ठीक। अब इसी के बाद हम लोग जलियांवाला बाग हत्याकांड देखे थे, नीचे कहीं आ गया था ये, ठीक, यहाँ पे सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सतपाल की गिरफ्तारी के विरोध में लोग जलियांवाला बाग में एकत्रित हुए थे, ठीक है। और फिर वहीं 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया, ठीक। उसके विरोध में कौन कौन क्या किया, तो शंकरन नायर वायसराय की कार्यकारी परिषद, परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिए, ठीक है। जमुनालाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि त्याग दी, महात्मा गांधी ने केसर हिंद की उपाधि त्याग दी जो उनको वर्ल्ड वॉर वन के समय मिला था, रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड और सर की उपाधि त्याग दी, सब त्याग दिए, ठीक है। क्या उपाधि, और कुछ लोग प्राण, ठीक। फिर जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच करने के लिए अंग्रेजों द्वारा एक आयोग की स्थापना की गई थी जिसका नाम था हंटर आयोग, ठीक है। अब इस बात से एक व्यक्ति बहुत खफा हो गया जिसका नाम था क्या, उधम सिंह। उसका जिम्मेदार किसको माना, ओ डायर को। ओ डायर वहां पे लेफ्टिनेंट था, तो उसको लगा कि ये सारा करता धरता इसके पीछे का मास्टरमाइंड कौन है, ओ डायर है। तो ये प्रण लिया था कि बोले तू पताल लोक में भी चले जाएगा, वहां से भी ढूंढ के मारूंगा, अनाउंस कर दिया था, ठीक। 20 साल लगे उसको, 20 से 21 साल, 21 साल लग गए, 21 साल उसको ढूंढते ढूंढते लग गया। और फिर लास्ट में मालूम चला कि ये कहाँ पे बैठा हुआ है, लंदन में, मतलब काम धाम करके अपने घर वापस चल दिया।
तो ये भी लंदन गया पासपोर्ट वासपोर्ट जुगाड़ करके, ठीक है, और वहाँ पे लंदन में इसको गोली मार दिया, ठीक। तो ओ उधम सिंह ने ओ डायर की हत्या कर दी, कहाँ? लंदन में, ठीक है। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच करने के लिए तो बता ही दिया, बस ये उधम सिंह वाला एक पॉइंट याद रखना, लंदन में ओ डायर की हत्या कर दी थी, क्यों कर दिया बताया, ठीक, ये वाला पॉइंट करना। खिलाफत आंदोलन 1919 से 24 तक चला, इसकी शुरुआत अली बंधुओं ने की थी, मोहम्मद अली और शौकत, शौकत है, शौकत नहीं है, शौकत अली है, ठीक। मुख्य उद्देश्य क्या था? तुर्की में खलीफा के पद को पुनर्स्थापित करना। महात्मा गांधी ने खलीफा आंदोलन का समर्थन किया। अब ये क्यों समर्थन किए खलीफा का महात्मा गांधी? देखो अभी तक हिंदू वाले जितने वर्ग थे या भारतीय के जितने वर्ग थे, मजदूर हो किसान हो, सबको तो इकट्ठा कर ही लिए थे। अब इनको ये बखूबी मालूम था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हिंदू और मुस्लिम एक हो गए थे, तो अच्छा बैंड बजाए थे अंग्रेजों का, भले जीत गए लेकिन ठीक काफ़ी नुकसान पहुंचाया था। और वैसे हिंदू मुस्लिम एक, एकता में दरार तो पड़ी गई थी, तो गांधी जी को ये बढ़िया एक मौका मिल गया कि अब हम लोग एक ऐसा आंदोलन छेड़ सकते जिसमें हिंदू और मुस्लिम दोनों एक हो जाएंगे, और हुए भी, काफ़ी हद तक सफल हुए। तो जिस खिलाफत कमेटी की बात मैं कर रहा था ना, ये जो मोहम्मद अली और शौकत अली जिसका गठन किए थे, उसके पहले अध्यक्ष कोई मुस्लिम नहीं थे, उसके पहले अध्यक्ष हिंदू थे, और कौन? महात्मा गांधी, ठीक है। अब इन लोग भी महात्मा गांधी का नाम क्यों चुने? क्योंकि उनका नाम चर्चा में था, और बोले कि महात्मा गांधी अगर उसमें जुड़ जाएंगे तो बहुत सारे लोग उनका नाम देख के आएंगे इधर, ठीक है, इस आंदोलन में शामिल होंगे। तो महात्मा गांधी ने खलीफा आंदोलन का समर्थन किया ताकि मुस्लिम आबादी भी उनके साथ जुड़ जाए। इलाहाबाद में आयोजित खिलाफत आंदोलन की सभा का नेतृत्व महात्मा गांधी को करने को कहा गया, लेकिन मोहम्मद अली जिन्ना, देखो वो मोहम्मद अली अलग है और एक मोहम्मद अली जिन्ना अलग है, ये चिढ़ते थे महात्मा गांधी से बहुत, है ना, इन दोनों का टक्कर चलता था। तो महात्मा मोहम्मद अली जिन्ना ने गांधी जी को बोला था कि आप मुस्लिम नेता के धार्मिक कट्टरता को बढ़ावा मत दीजिए, मुस्लिम अपना काम संभाल लेंगे। 1921 का मोपला आंदोलन खिलाफत आंदोलन की एक शाखा थी केरल की, बस एक नॉर्मल लाइन बस आपको याद रखना, ठीक है। अब असहयोग आंदोलन इधर चालू हुआ, इधर खिलाफत आंदोलन चालू हुआ, दोनों हिंदू मुस्लिम एक हो गए, लेकिन आगे चल के, आगे चल के फिर अलग हो गए थे 1922 में। काहे अलग हो गए थे? असहयोग आंदोलन को वापस ले लिए, ठीक है, असहयोग आंदोलन वापस ले लिए, और कुछ समय बाद खिलाफत आंदोलन भी ठंडे बस्ते में चले गया, क्योंकि भैया संधि हुई है ट्रीटी ऑफ सेवरस, तो जीते वाले की बात मानी जाएगी हारने वाले की? जीते वाले की ना, हारने वाले की थोड़ी। तो लोग बेजबरन का डिमांड कर रहे थे, महात्मा गांधी भी मालूम था कि वो पूरा नहीं होना है, लेकिन समर्थन तो लेना था। असहयोग आंदोलन, ठीक है, इसको भी पढ़ते हैं, पढ़ लेते हैं, चलो। असहयोग आंदोलन चालू हुआ 1920 में। कांग्रेस के कलकत्ता के विशेष अधिवेशन में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को प्रस्तावित किया था, ठीक। 1919 का कांड की वजह से बोले असहयोग आंदोलन चालू करेंगे, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। दोनों में डिफरेंस बता देता हूँ, एक सिविल डिसोबीडियंस मतलब सविनय अवज्ञा और असहयोग, दोनों में बारीक अंतर क्या है कि जो सविनय अवज्ञा है उसमें कानून का उल्लंघन शामिल होता है, असहयोग वाले में बस साथ नहीं देना अंग्रेजों का। अगर मैं सरकारी नौकरी कर रहा हूँ मतलब मैं सरकार का साथ दे रहा हूँ, तो उसका साथ नहीं देना तो कैसे करूंगा, सरकारी सेवा से त्याग कर दूंगा। उनके कपड़े पहन रहा हूँ मतलब उनको कहीं ना कहीं व्यापार में लाभ पहुंचा रहा हूँ, मतलब उनके अब क्या नहीं पहनूंगा, कपड़े नहीं पहनूंगा। तो असहयोग और सविनय में क्या अंतर था? बेसिकली सविनय अवज्ञा आंदोलन में कानून का उल्लंघन करते थे। जैसे नमक कानून बना था, दांडी मार्च सविनय अवज्ञा आंदोलन बोले थे ना, तो उसमें नहीं देंगे बोले टैक्स, तो कानून को ही तो नहीं मान रहे, नहीं दिए, ठीक है। चंपारण वाले में तीन बटे बीस वाला कानून था, उसको नहीं माने, क्या है, सविनय। बाकी और ज़्यादा दिमाग मत लगाना, उसमें पूछता नहीं है, लेकिन बच्चे डाउट पूछते करके बता दिया, ठीक है। अब असहयोग आंदोलन चालू हो गया और महात्मा गांधी ने नारा दिया था, जो जो उसमें बोल दिए थे कि एक वर्ष में मैं क्या दिला दूंगा, स्वराज दिला दूंगा। बोलने के लिए बोल देते हैं, होता नहीं, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा था, कौन से ऐसे नेता थे जो असहयोग आंदोलन के परिणामों को नहीं देख पाए? बाल गंगाधर तिलक नहीं देख पाए क्योंकि उनकी 1920 में मृत्यु हो गई थी। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जलाया जाना निष्ठुर बर्बादी है, बोला किसने? रविन्द्रनाथ टैगोर को। इनका कथन सही था। क्या जोश जोश में सब जला दे रहे कपड़ा, लेकिन बोले भैया तुम नया मत खरीदो ना, पुराना है वो स्टॉक का है। अब जैसे चाइना के खिलाफ मान के चलो आंदोलन चल जाता है, अब सब मोबाइल है क्या चाइना, तो जो नया नहीं लोगे तब तो काम का है, समझदारी वाली बात है कि नया नहीं ले रहे, नया नहीं ले रहे, ठीक है, उनके आर्थिक हित को चोट पहुंचेगी, लेकिन अब पुराना ये वाला मोबाइल में जला दूं ऐसे, ये तो बर्बादी होगी ना। वैसे सब कपड़ा जला दिया जोश जोश में, अगले दिन पहनने के लिए कुछ नहीं है, पत्ता लपेट के घूमे, <laughs> अभी गाय बकरी आग चढ़ दिया तो अलग बात, ठीक। तो इसको निष्ठुर बर्बादी बोला किसने? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। अभी असहयोग आंदोलन बढ़िया मस्त चल रहा था, एक नंबर आंदोलन, ठीक, सब पार्टिसिपेट करे थे बढ़िया, हिंदू मुस्लिम महिलाएं वगैरह भी पार्टिसिपेट किए, बोले कम से कम घर वर में खाना वाना बनाना नहीं पड़ेगा तो रैली निकल जाते थे, <laughs> ठीक है। मेरे पास दो महिलाएं आती थी क्लास करने के लिए, ठीक है, इवनिंग बैच चलाता था मैं, तो उनका ज्वाइन करने को उद्देश्य ही था कि भैया घर में <laughs> काम करना मत पड़े, कम से कम बाहर निकलने का मौका तो मिलता है। तो सबसे ज़्यादा विरोध जब मैं इवनिंग बैच बंद किया तो उन्हीं लोगों ने किया था, ठीक। तो ऐसी महिलाएं भी पार्टिसिपेट किए, बढ़िया, हिंदू भी पार्टिसिपेट किए, मुस्लिम भी पार्टिसिपेट किए, बहुत अच्छा आंदोलन चल रहा था। लेकिन यूपी में, अब यूपी बिहार वाले जानते भी ऐसे ही थोड़ा उपद्रवी टाइप के रहते हैं, उसमें भगवान अहीर करके एक व्यक्ति थे, रिटायर्ड कर्मचारी थे, कौन? भगवान अहीर। तो पीते नहीं थे, तो ना मैं पीऊंगा ना पीने दूंगा, ऐसा इनका कंसेप्ट था, ना खाने दूंगा ना खाऊंगा, ठीक। तो भगवान अहीर क्या किए, चौरी चौरा करके जगह था, तो वहीं पे पास में एक दारू भट्टी था, तो उसको बंद कराने के लिए ज़बरदस्ती रात में सब रैली निकाल दिए, ठीक है। और जो बंद कराने गए हैं वो भी पी पा के गए, ठीक है। तो पी पा गए उन्हीं लोग हुड़दंग कर रहे हैं, तो कुछ लोग बंद कराए ज़बरदस्ती, कोई ऐसा इधर डाल भी लिया वहाँ पे, ऐसे चल रहा था। तो वहाँ के पुलिस वाले लोग समझाने आए कि भैया आप अहिंसक आंदोलन कर रहे हो और अहिंसक आंदोलन में ये हिंसा का मार्ग अपना रहे हो, यहाँ लड़ाई झगड़ा कर रहे हो, जबरदस्ती मारपीट के बंद करा रहे हो, ये कैसा तरीका है? बोले।
तो अब वापस अब पूरा भीड़ थे, पुलिस वाले को क्या कर दिया लोग, गाली गलौज कर दी, मार दी। तो एक पुलिस वाले ने हवाई फायर किया, ये सोच के कि इन लोग भाग जाएंगे, लेकिन नहीं भागे, ठीक है। तो वही बताया, ऐसे हवाई फायर करते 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 थोड़ा एंगल नीचे हो गया और एक को हेडशॉट मार दिया पट से। तो पट से हेडशॉट जैसे ही पड़ा उसके बाद भीड़ जो है खकवा गए, उन लोग को मारने के लिए दौड़ाए और इन लोग कहाँ घुस गए, अपने थाने अंदर। थाने में बढ़िया लॉक कर दिए, लोग अंदर से लोग बाहर से लॉक कर दिए, और जो बच गए थे पुलिस वाले उनको भी जबरदस्ती अंदर भेजे और माचिस, भाई जो दारू था उसको छिड़के, ठीक, दारू से भी आग लग जाता है, अल्कोहल रहता है, और माचिस मार दिए। बाईस पुलिसकर्मी निपट गए, ठीक है। और ये घटना थी पाँच फरवरी की, और लोग जो दारू भट्टी के लिए तीन से चार फरवरी इतने दिन आंदोलन कर रहे थे, बट उसको याद नहीं करना। पाँच फरवरी चौरी चौरा हत्याकांड को याद रखना, ये <clears throat> यूपी गोरखपुर वाला छोटा सा गाँव है, ठीक। अब महात्मा गांधी तक ये बात पहुंचा तो बोले कि एकदम दुखी हो गए, ये बोले तो मेरे उसूल के खिलाफ था। तो बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को बैठक हुआ बारदोली में, उसमें महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया और बहुत से नेता इनका विरोध किए महात्मा गांधी का, और ये बोले कि आप ये कैसा पाप कर रहे हो, एक क्षेत्र के लोगों ने गलती किया है उसका सजा पूरा भारत क्यों भुगते। लेकिन महात्मा गांधी किसी की नहीं सुने, उसको वापस ले लिए, ठीक। और महात्मा गांधी को छः साल के लिए जेल हो गया। बोले जो बाईस पुलिसकर्मी मरे ना, इनके जिम्मेदार कौन हो, आप बोले। और वैसे भी महात्मा गांधी के सब खिलाफ हो ही गए थे, जब ये वापस ले लिए तो अंग्रेजों को अच्छा मौका मिला, वो छः साल के लिए जेल में डाल दिए। हालांकि छोड़ दिए जल्दी, उतना नाम था उनका कि जैक लगा के छूट जाते थे, ठीक है। तो महात्मा गांधी को छोड़ दिए। अब <clears throat> इनको सजा दिया गया, दोषी ठहराया गया, कोर्ट में पेश किया गया। जज को लगा था कि ये माफ़ी मांगेंगे, ठीक, और सजा मत दो बोलेंगे, लेकिन महात्मा गांधी ने बोला जी बिल्कुल इसकी जिम्मेदारी मैं लेता हूँ, मेरे वजह से ही इन लोगों की हत्या हुई है और हत्या के लिए जितनी कठोर से कठोर सजा दी जा सकती है मैं वो भुगतने के लिए तैयार हूँ। सर डायलॉग मार देते <laughs> मालूम देंगे तो नहीं, ठीक है, लेकिन छोड़ दिए गांधी जी को जल्दी। क्लियर? चलो, उसका दिए स्वराज पार्टी का गठन, ये थोड़ा लंबा टॉपिक हो जाएगा, इसको अपन कल देखेंगे, ठीक है।